नमस्कार दर्शकों, बिहार बिहान में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त प्रज्ञा सिंह। दर्शकों, आज हम बात करेंगे जीवन के उन रंगों की जिसे त्योहारों और कवियों के माध्यम से हमारे जीवन में गहराई और खूबसूरती बिखेरी है। अगर बात करें त्योहारों की तो त्यौहार हमारी हमारे लिए खुशियों और परंपराओं से जोड़ते हैं। ठीक उसी तरीके से एक जो कवि होता है ना, वो अपनी रचनाओं से हमारे मन की गहराई को उजागर करते हैं। आप सोच रहे होंगे प्रज्ञा ये त्योहारों की क्यों बात कर रही है, कवियों की क्यों बात कर रही है? तो दर्शकों, माहौल ही कुछ ऐसा है। अभी अभी हमने दिवाली मनाई है और कल हमारा महापर्व यानी कि छठ पर्व है और इसी उत्साह के लिए और इसी के लिए हम मना रहे हैं। आज ये अंक हमने रखा है और इसे चार चांद लगाने के लिए आज हमारे स्टूडियो में जो मौजूद हैं उन्हें हम गांव का लड़का के नाम से भी जान जाना जाते हैं। तो दर्शकों, आप उनका नाम गेस कीजिए। फिलहाल मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाती हूँ और मिलकर के देखते हैं आज का पहला सेगमेंट यानी कि अनमोल वचन।
हमें ऐसी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्माण हो, मन की शक्ति बढ़े, बुद्धि का विकास हो और मनुष्य अपने पैर पर खड़ा हो सके। स्वामी विवेकानंद।
दर्शकों, अभी वक्त हो चुका है आपको हमारे गेस्ट से रूबरू कराने का। तो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हिंदी कविता और साहित्य की दुनिया का जाना माना चेहरा संजीव कुमार मुकेश जी का, और ये इग्नू में भी कार्यरत हैं।
शुक्रिया।
नमस्कार संजीव जी, आपका बिहार बिहान के सेट पर स्वागत है।
आ, शुक्रिया प्रज्ञा जी और बिहार बिहान के तमाम दर्शकों को मेरा प्रणाम।
जी संजीव जी, आप जैसा कि मैंने पहले ही बोला था स्टार्टिंग में इंट्रो में कि आपको गांव का लड़का के नाम से भी आपको जाना जाता है, तो कैसे ये नाम पड़ा, इसकी कहानी हम जानना चाहेंगे आपसे।
चूँकि देखिए, जब भारत की बात होगी तो गांव की बात होगी और भारत से यदि गांव को निकाल दें तो भारत भारत नहीं रहेगा।
जी। बिल्कुल।
यही बात हमारे साथ भी है।
जी।
यदि एक व्यक्ति अपने अंदर से गांव को निकाल दे तो मैं ऐसा समझता हूं कि वो व्यक्ति व्यक्ति नहीं रहेगा, क्योंकि गांव में अभी भी भावनाएं जिंदा है, गांव में अभी भी वो अपनापन जिंदा है, गांव में अभी भी वो सौंधी खुशबू जिसको हम महसूस करते हैं वो सिर्फ गांव में महसूस करते हैं। क्योंकि हम लोग आजकल क्या है कि जब शहर में रहना शुरू करते हैं तो हम, मैंने एक हमेशा बात कही है कि देसी मुर्गी और बिलायती बोल बोलना शुरू कर देते हैं। तो लोग आज देसी मुर्गी होके बिलायती बोल जब बोलना शुरू करते हैं, मतलब अपने अस्तित्व को वो छोड़ना शुरू कर देते हैं।
जी जी। छोड़ना शुरू करते हैं,
और मैं ऐसा मानता हूं कि यदि आपने गांव को छोड़ दिया, मतलब आपने अपने अस्तित्व से अपने आप को दूर किया है, निकाल दिया है।
शरीर को आत्मा से निकाल दिया। जी।
और हमेशा से लोग हम मेरे से ये सवाल करते हैं कि आप गांव को क्यों गाते हैं? गांव को मैं नहीं गाता, गांव मेरे अंदर है। तो मैंने चार पंक्ति कभी लिखा, मैं यहीं से शुरू करता हूं, क्योंकि जब लोग, आपने मेरा परिचय कवि के रूप में किया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कविताओं से मैं शुरू करता हूँ कि क्यों गांव को मैं गाता हूँ कि इसकी जो याद है नहीं जाती। कहीं रहूँ, देश के किसी हिस्से में रहूँ, विदेश के किसी हिस्से में रहूँ, लेकिन इसकी जो याद है नहीं जाती, गुनगुनी ठंड माई की गाती। मैं जो शब्द का इस्तेमाल करता हूँ कि वैसे शब्द जो आज से अभी के शायद जो नए युवा हैं वो इस चीज़ को रिलेट नहीं करेंगे, लेकिन जिन्होंने 10 साल 15 साल पहले गांव का जीवन जिया है तो उनको याद होगा कि माएँ कैसे गाती अपने बच्चों को ठंड से बचाने के लिए, उस चादर को कैसे बांधती थी जिससे कि उसका कान से लेकर पूरा शरीर तक ढका रहता था। तो मैंने वहीं से उठाने का प्रयास, चूँकि हम लोगों ने उस जीवन को जिया है, मैंने वहीं से पढ़ने का आ, मैं प्रयास करता हूँ कि इसकी जो याद है नहीं जाती, गुनगुनी ठंड माए की गाती, सोंधी सोंधी सी महकती रहती, मेरे अंदर की गांव की माटी, मेरे अंदर की गांव की माटी।
बिल्कुल।
तो इसीलिए मैं गांव को गाता हूँ।
बहुत प्यारा। अ, संजीव जी, गांव का लड़का का आपने बोला कि आपने बात की, अगर लड़कियों की बात की जाए तो कुछ गांव की लड़कियों के बारे में हम सुनना चाहेंगे।
आ, मैं पहले गांव का लड़का, चूँकि जिसके लिए मैं जाना जाता हूँ, आपने मेरे इंट्रो में कहा, मेरे परिचय में कहा, उसके बाद मैं चूँकि जब गांव के लड़के की बात होगी तो गांव की लड़कियों की बात होगी, और गांव की लड़कियों के बिना गांव के लड़के का कोई अस्तित्व नहीं है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं पहले गांव का लड़का क्या होता है, उसके बाद मैं गांव की लड़की तक अब तो
तो संजीव जी, शहर की लड़की क्यों नहीं?
आ, शहर की लड़की ही है वो, क्योंकि जो भी गांव से शहर के लोग आए हैं तो उनकी जड़ें कहाँ हैं?
हाँ जी। बिल्कुल गांव।
गांव में है।
जी।
तो आप गांव की लड़की हैं, लेकिन वही देसी मुर्गी और विलायती बोल के चक्कर में आप अपने आप को शहर की लड़की कह रही हैं।
विलायती बोल। जी।
हम पहनावा, आचार विचार, भाषाएं तो हम आ, सीख लेते हैं, लेकिन हम उस चीज़ को भूल जाते हैं जो हमारी जड़ें, जहाँ से हम सिंचित होकर हम जहाँ तक अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा, अपने परिवार को जहाँ से हमने जो अपने आप को सींचा है, जिसने हमको सींचा, हम उनको छोड़ने छोड़ देते हैं।
हमारी संस्कृति से जुड़े रहना ज़रूरी है। बहुत सही।
तो मैं पहले पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि गांव का लड़का क्या है, और आज ज़्यादा मैं गांव की लड़कियां सुनाऊंगा क्योंकि गांव के लड़के की बात हमेशा होती है। तो पहले गांव का लड़का, उसके बाद गांव की लड़की। <clears throat> क्या होता है गांव का लड़का? कदम दर झिटकियां चुनता रहा है गांव का लड़का। क्योंकि गांव के लड़के के साथ बहुत परेशानियां भी होती है, क्योंकि उसके साथ उतनी सुविधाएं नहीं होती जो शहर के लड़कों को आ, मिल जाती हैं आसानी से।
बिल्कुल।
तो अब गांव का लड़का क्या करता है, झिटकियां एक शब्द मैं इसलिए इस्तेमाल करता हूं कि जो बिहार के लोग हैं उनको झिटकी का मतलब पता है, कंकड़, जो रोड़े, जो हमारे आ, मतलब हम हाँ
कंकड़। और मैं समझती हूँ कि हर जो भी दर्शक देख रहे हैं, हर कोई रिलेट करता कर सकता है इसे।
रिलेट कर रहा हूँ। तो मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि कदम दर झिटकियाँ चुनता रहा है गाँव का लड़का, हमेशा अपने ही जिद पर अड़ा है गाँव का लड़का, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरायंबर, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरायंबर, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गाँव का लड़का, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गाँव का लड़का।
जी। वाह!
और जब गाँव के लड़के की बात होगी तो अलंगों की बात होगी, आरियों की बात होगी, खेतों की बात होगी। तो मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि अलंगों, आरियों, पगडंडियों सा गाँव का लड़का, अलंगों, आरियों, पगडंडियों सा गाँव का लड़का, शहर के चौक ऊँचे मंजिलों सा गाँव का लड़का, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गाँव का लड़का, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गाँव का लड़का।
वाह!
और गाँव का लड़का जब रहता है तो शहर में रहते हुए ऑफिस को चलाता है, देश को चलाता है, घर को चलाता है, लेकिन अपने गाँव को कभी नहीं भूलता है। मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ और वो अपने अंदर जो उसकी तासीर है, मेहनत से रोटी कमाना, मैं एक कुछ पंक्तियाँ पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि ठसक से देश ऑफिस घर चलाता गाँव का लड़का, ठसक से देश ऑफिस घर चलाता गाँव का लड़का, कड़कती धूप में बारिश में छाता गाँव का लड़का, कड़कती धूप में बारिश में छाता गाँव का लड़का, रखे ईमान का बटुआ और स्वाभिमान की गठरी, रखे ईमान का बटुआ और स्वाभिमान की गठरी, पसीना बेच कर रोटी कमाता गाँव का लड़का, पसीना बे-, बेच कर रोटी कमाता गाँव का लड़का।
बिल्कुल। वाह! क्या बात है।
और जब गाँव के लड़के की बात मैंने कही थी कि जब गाँव के लड़के की बात होगी तो गाँव के लड़कियों की बात होगी, क्योंकि गाँव की लड़की के बिना गाँव के लड़के का कोई अस्तित्व ही नहीं होता। हमारी माँ, हमारी दादी, हमारी सास या जितने भी महिलाएं हैं वो हमको यहाँ तक जो हम संस्कार अपने अंदर जो सिंचित रख पाते हैं वो सिर्फ उनकी वजह से रख पाते हैं। तो मैं उनके लिए पढ़ने का पहले प्रयास करता हूँ कि गांव की लड़कियाँ क्या करती हैं, वो आप भी रिलेट करेंगी क्योंकि आप भी जी कि सबसे बड़ी बात कि गांव की लड़कियां क्या कर सकती हैं, मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि बहुत जटिल को और सरल कर देती है।
बहुत गहराई वाली बात बोल दी आपने। बिल्कुल। बिल्कुल।
कितनी भी जटिल आप परेशानी लेके जाएं, आपकी माएँ, आपके घर की महिलाएं उसको छूमंतर खत्म कर देती हैं।
वाह!
बहुत जटिल को और सरल कर देती है, कुटिया को भी राजमहल कर देती है। बहुत जटिल को और सरल कर देती है, कुटिया को भी राजमहल कर देती है। जीवन के सब टेढ़े मेढ़े प्रश्नों का, जीवन के सब टेढ़े मेढ़े प्रश्नों का, गांव की लड़की झटपट हल कर देती है। गांव की लड़की झटपट हल कर देती है। और गांव की लड़कियां कैसी होती है? थोड़ी नटखट थोड़ी चंचल सयानी गांव की लड़की। कैसी होती है गांव की लड़कियां? कि थोड़ी चंचल थोड़ी नटखट सयानी गांव की लड़की, सलोनी सांवली गंगा का पानी गांव की लड़की है, जिससे तीज व्रत त्योहार आंगन में खड़ी तुलसी है, जिससे तीज व्रत त्योहार आंगन में खड़ी तुलसी, यही सृष्टि यही पहली कहानी गांव की लड़की, यही सृष्टि यही पहली कहानी गांव की लड़की।
वाह!
और चूँकि गांव की लड़कियों के बारे में मैंने कई मुक्तक लिखे हैं, लेकिन ये मुक्तक सबसे प्यारा है कि आ, मेरी माँ का देहांत आज से सात आठ वर्ष पहले हुआ और मेरी शादी हुई है और गांव की लड़की से हुई है, इस बात का फ़ख्र भी है। तो मैं डेडिकेट करता हूँ अपनी वाइफ को, थोड़ा भावुक हो जाता हूँ जब माँ की बात आती है तो <clears throat> मैं पढ़ता हूँ कि जब आपके जीवन में एक गांव की लड़की आती है तो आप कितना आसान अपने आप को महसूस करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
मैं पढ़ता हूँ। कंकड़ काटें पलकों से चुन लेती है। क्या करती है गांव की लड़कियां कि कंकड़ काटें पलकों से चुन लेती है, मेरे ख्वाबों के स्वेटर बुन लेती। फिर उसका कोई ख्वाब नहीं होता, वो आपके ख्वाब को अपना ख्वाब बना लेती है कि कंकड़ काटें पलकों से चुन लेती है, मेरे ख्वाबों के स्वेटर बुन लेती है।
बिल्कुल।
मेरे मन की अनसुलझी सारी बातें गांव की लड़की माँ जैसी सुन लेती है।
वाह!
गांव की लड़की माँ जैसी सुन लेती है। बहुत बहुत शुक्रिया।
संजीव जी, इतने भावुक होकर के आपने जो ये कविता सुनाई है वो दिल को छू लेने वाली है। जैसा कि आपने इतनी सुंदर कविता कही, अ, मेरा आपसे अ, ये सवाल रहेगा कि एक जो कवि होता है या गीतकार होता है, उसकी स्वयं की सत्ता को लोक सत्ता में वो लीन किए रहता है, उसकी खुद की अनुभूति सबकी अनुभूति होती है या हो सकती है? क्या कुछ कहना चाहेंगे?
आ, कवि लोक के लिए जीता है, क्योंकि कवि की रचनाएं लोक की रचनाएं होती है, कवि की रचनाएं समाज की रचनाएं होती है और इसलिए कहा भी जाता है कि कवि जो है कविताएं जो हैं वो साहित्य जो है समाज का दर्पण होती है।
जी। बिल्कुल।
तो दर्पण इस मामले में कि जो हम समाज में घटित घटनाएं देखते हैं, आ, लगता है कि इस बात को मुखरता से कही जानी चाहिए, शालीनता से कही जानी चाहिए, किस रूप में कही जानी चाहिए कि लोगों तक वो बात पहुंचे, बल्कि वो सामाजिक विकृतियों की बात हो या किसी भी अन्य मुद्दे की बात हो, तो कवि उसको अपने हिसाब से अपनी अपने शब्दों में अपने भावों को शब्दों में पिरोकर लोगों तक पहुंचाता है। और वो लोक कवि भी वही कवि होता है, वही वही जनता का कवि होता है या जन जन का कवि होता है जो लोक की बात करता है, लोगों की बात करता है।
बहुत खूब, बहुत खूब उत्तर।
आ, तो एक मैं गीत यहाँ पे पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि जब आपने कहा कि जो लोक में जो बातें होती है, जो एक आ, आ, समाज में जो घटनाएं घटित होती हैं, उस पर एक गीत मैंने नए वर्ष में क्या हमारी आकांक्षाएं होनी चाहिए, मैंने एक लिखा है।
जी। हुँ। जी।
और जो आपने सवाल किया उस सवाल से काफ़ी मिलता जुलता भी है, क्योंकि हम सोचे कुछ और थे कि कुछ और पढ़ेंगे, लेकिन चूंकि आपका सवाल बहुत सुंदर है तो मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ और आपका जवाब भी मेरे ख्याल से वहाँ मिल जाएगा कि कवि क्यों लोक की बात करता है, क्यों समाज का दर्पण कहा जाता है कविताओं को या साहित्य को।
बिल्कुल। बिल्कुल।
<clears throat> आ, सुनेंगे कि सुर से सुर मिले, ध्वनि से ताल नए साल में। क्योंकि नया वर्ष आ भी रहा है और एक उद्देश्य भी होना चाहिए, ध्येय भी होना चाहिए लोगों का कि एक दूसरे से सुर मिले, हम अलग सुर में न रहें, क्योंकि जब हम साथ चलेंगे तो लंबी दूरी तय कर पाएंगे।
बिल्कुल।
तो मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि सुर से सुर मिले, ध्वनि से ताल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। सुर से सुर मिले, ध्वनि से ताल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। और क्या हो इस नए साल में कि बागवां के बाग में चहकते हुए फूल हों, आम आदमी की थोड़ी बात भी कबूल हो।
वाह!
कि बागवां के बाग में चहकते हुए फूल हो, आम आदमी की थोड़ी बात भी कबूल हो। कब किसे कहाँ रहा, कब किसे कहाँ रहा मलाल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। सुर से सुर मिले ध्वनि से ताल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। और क्या हो नए साल में कि मुफ्त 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 रोटियां न चाहिए, कोने में सिसकती हुई बेटियां न चाहिए। एक कवि क्या कह सकता है कि मुफ्त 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 रोटियां न चाहिए, कोने में सिसकती हुई बेटियां न चाहिए। पूछना है छूटे कुछ, कि पूछना है छूटे कुछ सवाल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। सुर से सुर मिले ध्वनि से ताल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। और क्या हो इस नए साल में कि अब की नया साल यार हौसला बढ़ाइए, कि चाऊ माऊ झाऊ का सामान मत उठाइए। बिना कुछ कहे आप समझ गई होंगी बात कि अब की नया साल यार हौसला बढ़ाइए, कि चाऊ माऊ झाऊ का सामान मत उठाइए।
मैं समझ गई।
माँ भारती के भाल पर, माँ भारती के भाल पर निहाल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। सुर से सुर मिले ध्वनि से ताल नए साल में, हम मिले तो यार हो कमाल नए साल में। सुर से सुर मिले।
बहुत खूब संजीव जी, जिस तरीके से आपने बारीकियों को छूते हुए जो कविता कही है ना अ, जीवन के हर पहलुओं को, हर इंसान के पहलुओं को जो छुआ है वो बहुत ही खूबसूरत है।
अरे शुक्रिया।
अ, जैसा कि अ, आपका गीत है जो ये यही तो मेरा देश, जिसका अनुवाद और प्रसारण हिंदी सहित 22 भाषाओं में आकाशवाणी में किया गया था। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है संजीव जी और बहुत गर्व की भी बात है।
अरे शुक्रिया शुक्रिया।
अ, हम ज़रूर सुनना चाहते हैं इसके ये इसके बोल, लेकिन उसके पहले कल महा छ जो महापर्व हम बोलते हैं छठ, उसके बारे में हम आपसे कुछ सुनना चाहेंगे। कुछ गीत अगर आप सुना दें।
छठ तो एक बिहारी के लिए उसका अभिमान है, स्वाभिमान है, उसकी आत्मा है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और जब छठ की बात होगी तो बेटियों की बात होगी। यदि छठ में बेटियां घर ना आए तो छठ छठ नहीं होता, अधूरा नहीं, मतलब छठ को आप छठ मान ही नहीं सकते यदि घर में बेटियां ना आए तो।
अधूरा हो जाता है।
और दौर बदला भी है, पहले लोग मन्नतें मांगते थे कि घर में बेटा हो, दौर बदला है, आप जैसी बेटियां यदि घर में हो तो लोग क्यों ना बेटियां मांगे। तो बेटियां मांगी जा रही हैं छठी मैया से। अभी मैं बताऊं कि मेरे घर में भी अभी एक बेटी तीन महीना पहले आई है, विदेश में पैदा हुई, लेकिन हम लोग यहाँ जम के खुशियाँ मनाए।
बहुत बहुत बधाई।
अभी वो छठ में आई है। तो ये एक बड़ा सौभाग्य की बात है कि बेटियाँ घर में आए और मन्नतें मांगी जा रही हैं। और मैं बताऊं कि इस गीत में जो कुछ शब्द मैंने इस्तेमाल किया है कि बिहार में अपने बेटों को बउआ बोलते हैं, बेटियों को हम मैया बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक माँ जिसको पहले से एक बेटा है और वो बेटी मांग रही है छठ मैया से, कैसे मांग रही है, ये पहली बार मैं पढ़ रहा हूँ, सुनिएगा।
बिल्कुल।
कि रुनुक झुनुक बाजे अंगना पैजनिया। जब बेटियां घर में होंगी तो पैजनिया आपके आंगन में बजनी शुरू हो जाएगी और उसका धुन कितना मधुर होता है आप समझ सकती हैं।
बिल्कुल।
जिसने भी इस धुन को सुना है वो इस धुन के सामने सारे धुन फीके हो जाते हैं। कि रुनुक झुनुक बाजे अंगना पैजनिया, ठुमक ठुमक चले बउआ ओ मैया। माँ कह रही है, रुने की झुने की बाबा के टुने की, रुने की झुने की बाबा के टुने की, रुने की झुने की पापा के तुने की। अंगना में बबनी खेला द, अंगना में बबनी खेला द, कर जोरू ए छठी मैया। अंगना में बबनी खेला द, कर जोड़ू ए छठी मैया। घरबा में बजा द बधैया, कर जोड़ू ए छठी मैया। और क्या छठ मैया से आग्रह कर रही है माँ कि जोड़े जोड़े सुपबा चढ़ैबो, जोड़े जोड़े सुपबा चढ़ैबो, केलबा के घर हम मंगैबो, नारियल साचा हम चढ़ैबो, लड़ुआ ठेकुआ बनैबो, लड़ुआ ठेकुआ बनैबो। अंगना के भाग जगा द, अंगना के भाग जगा द, कर जोड़ू ए छठी मैया।
अंगना के भाग जगादा कर जोड़ू हे छठी मैया, बबुआ के बहिनी दिलादा कर जोड़ू हे छठी मैया। रुने की झुने की बाबा के टुने की। और जब ये बेटी पैदा हो तो कैसी हो कि बबनी चढ़े आसमान, बबनी चढ़े आसमान, बढ़े सब कुल खानदान, बबनी चढ़े आसमान, बढ़े सब कुल खानदान, चढ़ के ज्ञान के मचान, बबनी देखे जग जहान, चढ़ के ज्ञान के मचान, बबनी देखे जग जहान। बबुआ के रखिया बना द, बबुआ के रखिया बना द, कर जोड़ू ए छठी मैया, घरबा में कर माँ पूजा दा, कर जोड़ू ए छठी मैया। रुन की झुन की बा बा के टुने की, रुने की झुने की पा पा के तुने की। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया
संजीव जी, आपकी एक एक जो बोल है ना, इतनी खूबसूरत है कि जो हमारे दर्शक देख रहे होंगे, मुझे बिल्कुल यकीन है कि वो बहुत ही भावुक हो गए होंगे।
शुक्रिया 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 शुक्रिया।
अ, जैसा कि हम इतना खूबसूरत आपने महापर्व छठ पे आपने ये गीत लिखा है, ऐसे मैं जानना चाहूँगी संजीव जी आपसे कि आप इग्नू में कार्यरत हैं, कैसे सामंजस्य बैठा पाते हैं इग्नू अपने कार्य को और जो ये आप गीत लिखते हैं?
देखिए, फिर मैं बात करूंगा, इसके पीछे भी गांव की लड़कियों का हाथ होता है कि आपके घर में यदि कहते हैं ना, हम लोग बिहार में एक कहावत है, हम चूँकि हम मैं मगध से हूँ, मगही की बात करता हूँ, तो घर भाग तो जगत्तर भाग।
जी।
यदि घर में सब कुछ ठीक तो बाहर सब कुछ ठीक है। तो इस मैनेजमेंट में, यानी कहते हैं ना कि जीवन के प्रबंधन में सबसे बड़ा रोल जो होता है वो महिलाओं का होता है।
महिलाओं का होता
और जब महिलाओं की बात होगी तो गांव की लड़कियों की बात होगी। तो मैं लगभग हर सप्ताह के अंत में मैं बाहर ही रहता हूँ, विभिन्न राज्यों में, बड़े संस्थानों में मैं बुलाया जाता हूँ, गांव का लड़का वहाँ पढ़ता हूँ। तो इसके पीछे एक तो होता है कि घर संभालने वाली गांव की लड़कियां हैं और मैं बाहर संभालता हूँ।
है। वाकई परिवार का समर्थन बहुत ज़रूरी है। बहुत खूब। अ, इतनी खूबसूरत बात कही है आपने कि जो हमारी संस्कृति है, हमारी परंपरा है, महिलाओं और पुरुष हम सबको मिलके इसको आगे लेके जाना है और महिलाओं को आप इतना समर्थन दे रहे हैं।
जी
आपकी कविता में झलक रहा है कि आपने बहुत ऊंचा स्थान दिया है और सही स्थान दिया है, जो कि बहुत ज़रूरी है आज के समाज में उन पहलुओं को देखना, उन पहलुओं पे बात करना।
शुक्रिया।
बात करेंगे अगर जैसे अभी आपने दिवाली भी हमने मनाया, आपका आप राम को लेकर के भी आपका बहुत कुछ लिखते हैं, तो इस पे अगर कुछ हमारे दर्शकों को सुना दें।
आ, ये तो मन की बात, चूँकि इससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता कि हम सारे लोग सौभाग्यशाली हैं। इस दौर में जितने लोग हम लोग जी रहे हैं, आ, ये सारे लोग सौभाग्यशाली हैं कि प्रभु श्री राम इतने भव्य और दिव्य मंदिर में विराजमान हुए हैं और हम लोग अपनी आँखों से इस बात को देख पा रहे हैं।
जी। जी।
तो इस बात का मलाल नहीं है कि उस युग में हम नहीं थे, लेकिन इस युग में हैं।
इस युग में है।
तो मैं यहीं से पढ़ने का प्रयास करता हूँ तमाम मित्रों को जो देख पा रहे हैं। आ, और राम तो हमारे जीवन में रसे बसे हैं, चूँकि राम यदि हैं तो हम हैं। तो मैंने कुछ पंक्ति भी लिखी थी कि राम ही प्रमाण है, प्रमाण शक्ति राम है, राम ही है लेखनी सुनाम भक्ति राम है, राम ही अनादि हैं अनंत हैं सनातन है, राम ही अनादि हैं अनंत हैं सनातन है, भारतीय चेतना की प्राण शक्ति राम है। मैंने लिखने का प्रयास किया था कि यदि भारत है तो उसकी प्राण शक्ति राम है। और जो आपने कहा कि दिवाली के इस मौके को हम लोगों ने जिया है और इससे पहले हमने जनवरी और फरवरी को जिया है, तो मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि उस दौर को हमने कैसे जिया है। कि चूक गए त्रेता युग में तो आ कर देखो अब के राम। उस विराट व्यक्तित्व को देखिए, उस प्रतिमा को देखिए, उस विग्रह को देखिए जो स्थापित किए गए हैं प्रभु श्री राम।
बहुत ही सुंदर।
मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ कि चूक गए त्रेता युग में तो आ कर देखो अब के राम, रमित रमेश रमण रघुनंदन सरयू तट पर तब के राम।
जी।
जाति धर्म समुदाय पंथ के पाश में बांध न पाओगे, जाति धर्म समुदाय पंथ के पाश में बांध न पाओगे, ओम ओम में धरा व्योम में अपने सबके सबके राम, ओम ओम में धरा व्योम में अपने सबके सबके राम। और उस विग्रह को जब देखेंगे तो कैसा आ, कैसी अनुभूति हो रही होगी। मैंने कुछ शब्द पिरोने का प्रयास किया है कि कैसे हैं हमारे रघुराई, कि निखिल निरंजन अमित ललित हैं त्राण हमारे रघुराई। कैसे हैं हमारे रघुराई कि निखिल निरंजन अमित ललित हैं त्राण हमारे रघुराई।
जी।
हेय दसानन यधम हेतु जय गान हमारे रघुराई। चौपाई दोहा श्लोक लय छंद कांड रघुबर से है। चौपाई दोहा श्लोक लय छंद कांड रघुबर से है। सत्य सनातन आर्यावर्त के प्राण हमारे रघुराई। सत्य सनातन आर्यावर्त के प्राण हमारे रघुराई। और जब रघुराई की बात है और रघुराई का जब नाम लेते हैं तो क्या होता है कि बिगड़ी बनाए तम मिटाए फल दिलाए नाम। जब इस नाम को आप जपेंगे तो क्या होगा कि बिगड़ी बनाए तम मिटाए फल दिलाए नाम, जपते रहो तो घर हो जाए धन्य धरा धाम, जपते रहो तो घर हो जाए धन्य धरा धाम। रोली शब्द पुष्प भाव आस्था के दीप लिए, रोली शब्द पुष्प भाव आस्था के दीप लिए, बोलो एक नाम सिया राम सिया राम राम, बोलो एक नाम सिया राम सिया राम राम, बोलो एक नाम सिया राम सिया राम राम, बोलो एक नाम सिया राम सिया राम राम।
संजीव जी, आपका इतना खूबसूरत सा आपने ये कविता कहा श्री राम पे और इस अंक को आपने इतना खूबसूरत बनाया, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद।
शुक्रिया, शुक्रिया,
धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने के लिए।
शुक्रिया, शुक्रिया।